आज मैं नीज पीजा बनाने जा रही हूं जो बीना इस्ट और चीज से बने होंगे जिसके लिए मुझे चाहिए एक कटोरी मैदा और दही और यह स्वाज अनुशार थोड़ा नमक चलिए तो इसे बनाने के लिए पहले क्या करना होगा कि आटा और दही को दोनों को मिला कर 3-4 घंटे के लिए रेश्ट करने हो गया तो चलिए इसे बनाते हैं कि कैसे त्यार करते हैं एक बरतन में और आटा मैदे को डालकर आटा नहीं सोरी मैदा और दही और यह नमक और इन चीजों को हम मिला कर सारी 3-4 घंटे के लिए रेश्ट करने के लिए रख देंगे यह देखे इस तरह से आप पूरा सबको मिला कर इस तरह से आप त्यार कर लिजिए और इसे आप 3-4 घंटे के लिए आप छोड़ दें तभी यह बहिया पीजा बनता है इसके उपर हम थोड़ा सा रिफाइन ते आफ ने चोड़ देंगे अर इसे कपले से ढग दिजि इक कप्रे से ढख कर जोड़ देते हैं चली यह अब दोर मैरे त्यार हो गया है इसे यह रख के और हांतों की सहायता से मैं यह पीजा को इस तरह से रेडी कर लिया है और इसे मैं अब तवे में डाल तवा मैंने धिकने के लिए गरम करने के लिए रख दिया है और उसमें मैं आपको डालके इसे तयार कर लेते हैं यह दिखा देखिए इसे हाथों से चाहिता से आप इतना तक ज्यादा इतना मूटा नहीं होना चाहिए जाना तरह से इतना हो जाए तो फीर से हम कर्ची के सहायता से पलट लेते हैं और आज को एक दम मीडियम रखेंगे चलिए इस तरह से मैंने पीजा सॉंस इस पे लगा दिया है और आप मैं इस पे वेजिटेबल से इसे रख लोगी आपको वेजिटेबल में जो भी पसंद आता है आ यूओ भालीिव रख लैसे जो भी आपको अच्छा लगता है और जूड़ी में उसे आप सजा कि इस पे जी और यू को यह वेजी नहीं मैंने मियोनीच को इस पे लगाए खासएदिसमेंorit में मैंने मियोनीच पीजा बना समा ना से तो इसे अपने ज्यादा नहीं थोरा- मैं मियोनीज से मैंने इसे का लिए और उपर से मैं गोल की को थोड़ा चिट देते हैं और इसे बड़ बरतन से ही आपको ड़क के दिखा देती हूं इससे आपको यह रेस्पी त्यार हो जाएंगे एजा एक दब मीडियम पे रखिएगा आप आज अब इसे मैं एक बरतन के सा देखे अदो बाहर से खाते हैं तो यह दिखिए मेरा पीज़ा पराओ एकलम रेडी हो गया है अंगे इसे गाल था में मोगे यह एपले देखी घंण गर्मा रेड़ दीरिया पीजा आप इसे घर में बनाईए और सब लोगों को खिलाईए और कुछ रहिए लॉक्डाउन में ऐसे भी बंद है कुछ घाने को मिल जाएगा घर में इसे अच्छा और क्या बात है तो आप इसे ट्राइए कीजिए और अच्छा लगी तो लाइक कीजिए सेल कीजिए वह कुली